DSP Manishankar Chandra ने यातयात जागरुपता के लिए स्कूलों से की शुरुवात कहा सिक्षा ही मूल मंत्र समाज के लिए यातयात नियम जानेंगे तो कम होगी दुरघटना है सिक्षा समाज के लिए वह वरदान है जिससे किसी भी समाज को बदला जा सकता है इसी मूल मंत्र को लिए निकल पड़े यातायात DSP मनी शंकर चंदरा स्कूल कॉलेजों की और जहां यातायात DSP चाहते हैं कि दमतरे जिले में सड़क दुरगटना आए और मृत्यू दर में कमी आए जिसके लिए अभियान की शुरुवात की और स्कूल कॉलेजों में जाग रुकता लाकर इस सड़क दुरगटना को रोका जा सकता है कहते हैं सिक्षित व्यक्ती अपने घर को ही नहीं पूरे समाज को बदल देता है आज सबसे ज़ादा जरूरत है हमें यातायत नियम जानने और समझने की जिसके लिए स्कूल कॉलेज से शुरुवात करना सबसे बड़िया कदम है क्योंकि जब तक हमें जानकारी नहीं होगी तब तक सड़क दुरगटनाओं में कमीन नहीं आएगी हमें सड़क पर कैसे चलना है कब रुकना है कब रास्ता क्रॉस करना है बेसिक ची इबरा क्रॉसिंग से लेकर डिवाइडर और सड़क पर बेतर तीब से खड़ी होती गाड़ियों पर लगातार कारवाही की है दमतरी की विबस्ता जो आज चुस्त दुरुस्त नजर आ रही है उसमें एक बड़े योगदान के साथ अब पूरे जिले में सड़क दुरगट के सहर से लेकर पकर बोड़े पार तक वहां पर जीतने भी शासकी सागे में उन सभी स्कुलों में हम लो गयाता है और सिच्षा भ्यान लगातार चला रहे हैं और थमतरी से लेकर नगरी तक जहां पर जो सेट हाईवे उसमें वी आगे चलाने का प्रोक्राम में इसके तहट आज केंद्री विद्यालाए कुरूद और छाती विद्यालाए में हम लोग गए हुए थे वहाँ पर लगभग छाती में 500 बच्चे और कुरूद में लगभग देड़ सो बच्चे उसमें सामिल हुए उनको यातयात के नीमों की बेसिक जान करेदी गई की रोड कैसे ग्रास करना है, सिगनल्स क्या क्या होता है, रोड साइन क्या होते है, रोड मार्किंग क्या होती है, हमें किन गिन बातों का साउधानी रखना चाहिए, कार चलाते समय क्या साउधानी रखना है, मोटर साइकल पे चलते समय जो रोड यूजर्स यूज करते हैं उस पे क्या साधानी रखना है और हमारा मुख्य उद्देश यह है कि दुरघटना और मित्यू केस को कम करना और चुमकि बच्चे सरल सहज होते हैं उनको किसी भी बात को बताया जा सकता है हच्छे से और मानते भी हैं तो इ उद्देश यह है कि इनको लगातार बता कि रोड पे जो एक्सिडेंट रहते हैं उनको कम किया जा सकता है साथ ही लोगों की जान बचाई जा सकती है माननी पुलीस अदिक्षक श्री प्रसांसर के मार्गदर्सन में यह चल रहा है और लगातार प्रिया भियान जारी कि यह सकता है